तो दोस्तो आज मैं लेकिया हूँ आपके लिए बर्नपूर सेमेंट लिमिटेट का कम्प्लीट शेर अनिलाइज जानेंगे हम इस वीडियो में इस कम्पनी का कम्प्लीट फांडामेंटल को और चार्ट पटन को अनिलाइज करके मैं आपको बातान वाला हूँ कि आपको इस इस कम्पनी पर निवेश है या फिर आप इसमें फ्रेश निवेश करना चाहते तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेलफूल सापित होने वाला है आप इस वीडियो को बिलकुल आंते तक देखते रहिए तो ये है इस कम्पनी का मार्च 2023 का क्वाटले रिजल इस मार्जिन पर कंपनी को प्रोफित हुआ है साड़े 24 परसन के आसपास ओपरेटिंग इंकम में कंपनी 3050 परसन लगभग इस साल में प्रोफित में हैं कंपनी यहाँ पे कॉस्ट आप रिविनु पे बहुत ज़्यादा प्रोफित नहीं कमाया है लेकिन आधा परसन के आस सिमेंट मैनुफेक्चरिंग करता है एक पेनी स्टॉक से इसका टोटल मार्केट के आप देख सकते हो 41.8 करोड कंपनी का मार्केट कैप है करेंट शेर प्राइस कंपनी जो है इस वक्त चार रुपया 85 पैसे पे ट्रेडिंग कर रहा है हाई एक रहा इस कंपनी का इस साल में 6 रुपया 85 पैसा और लोगेस्ट प्राइस आप यहां पे देख रहे हो 3 रुपया 55 पैसा कंपनी का लोगेस्ट प्राइस रहा इस साल में बुक बेलो कंपणी का 41 रुपया जो है माइनिस पर जा चुका है कंपणी आपको डिविडेन नहीं देता है 0.65% का यहाँ पे रिटेन और कापिटल इंप्रोईट का नमबा से और रिटेन और इक्विटी का नमबा से 0 है यहाँ पे फेस बेलो दोस्तों कंपणी का 10 रुपय का है तो कुछ negative और कुछ positive points हमें देखने को मिल रहा है इस company से related जो की बहुत अच्छा fundamental नजर नहीं आ रहे है बाकि यहाँ पे promoters का holding देखेंगे तो 1.98% का promoters के बास holding है जो की बहुत ही कम है और यहाँ पे promoters ने बीते 3 साल में लगबग 26% का holding बेच के कंपणी से जुन 2023 के quarter में और यहाँ पे sell हुआ है 50 करोड का तो company जो है operating profit में यहाँ पे देख सकतो 3 करोड profit में है आप जहाँ पे शुरुबात में देखे थे operating profit में बहुत ज्यादा numbers था ओ यही है number 3 करोड company इस quarter में operating profit में profit में है net profit देखेंगे इस quarter में तो इस company का जो पीछले साल में net profit था वो 12 करोड का loss पे था company और यहाँ पे देख सकतो इस quarter में company को 18 करोड loss हो चुका है ठीक है तो 12 करोड से 18 करोड loss पे आ चुका है overall company loss पे ही है और फिलाल और भी loss ज्यादा बढ़ चुका है यह आपको दिमांग में रखना है और यहाँ पे year में आपको दिखा देता हू इसका numbers इस साल में company का expense हुआ है 158 करोड का और sale हुआ है यहाँ पे 165 करोड का तो company 7 करोड जो है operating profit में इस साल में profit में है लेकिन net profit देखेंगे तो पिछली साल की तरह है एकत्तर करोर पिछले साल में लॉस पर था इस साल में भी एकत्तर करोर कमपणी को जो है इस साल पर लॉस हुआ है यहाँ पर कमपणी का sales growth थोड़ा बहुत ठीक ठाक मान के चलते हैं लेकिन यहाँ पर profit growth का numbers minus पर है CHJR का भी numbers negative है और overall return on equity का numbers 0 है तो एक proper penny stocks का fundamental है दोस्तो penny stocks में कुछ अच्छी और कुछ negative points भी देखने को मिलता है यह कोई बड़ा stocks नहीं है जो आपको हर चीज proper मिलेगा liabilities और asset पर हमें negative देखने को मिल रहा है 235 करोड से 217 करोड हो चुका है liabilities और asset तो यह चीज़े आपको भी ध्यान रखना है और यहाँ पर आपको share holding pattern दिखा देता हूं 1.98% promoters के वाँ इसबक्त holding है और 98.01% public का holding है ठीक है तो एक बहुत ही risky fundamental है मतलब एक तरफ से दिखा जाए तो company का fundamental एक दो ना के बरावर है बट penny stock से तो यहाँ पर fundamental ज्यादा matter नहीं करता है situation ज्यादा matter करता है तो हम लोग इस company का जो है चार्ट प्रटन को भी थोड़ा बहुत analyze कर लेते हैं देखते हैं क्या result निकलता है तो आज के दिन company return दिया है एक परसन का आज Friday है आज market actually closing हुआ तब तक company जो है एक परसन का return दे चुका है और यहाँ पे आप देख सकते हैं weekly चार्ट प्रटन के मुताबिक जो है छे परसन गिर चुका है इस हफते में max one month का चार्ट प्रटन देखेंगे तो साड़े बारा परसन company profit में है consolidate करने के बाद एक correction देने के बाद company जो है यहाँ पे एक up train दिया था बट यहाँ पे फिर से अभी company जो है correction मोड पे आ चुका है इस महिने में चार्ट प्रटन देखेंगे साड़े बारा परसन का return है six month का चार्ट प्रटन देखेंगे तो zero है कोई return नहीं है आप देख सकते हो return एकदम zero zero है six month के चार्ट प्रटन में हमें company जो है एक established नजर आ रहा है तो यहाँ पे अगर company इस range को sustain करता है तो आने बाले दिनों में company जो है ऊपर जा सकता है बहुत तेजी से बाकि यहाँ पे one year का चार्ट प्रटन देखेंगे तो 14% company गिर चुका है one year का चार्ट प्रटन से अच्छा मैं आपको max 5 year का चार्ट प्रटन देखा देता हूँ तो यहाँ पे आप देख रहा हूँ company जिस range पे इस पर business कर रहा है और जिस price पे इस पर company support लिया है उस support पे लगबग 3 बार support ले पर support लेके जो है company उपर जाता है तीसरी बार तो यह बहुत तेजी से उपर भी जा सकता है इस बगब company का चार्ट प्रटन जो है short time के लिए हम इस नजरिये से देख सकते हैं ठीके तो इस company को लेके दोस्तों यहाँ पे max 5 year का return जो है आपका 11% का negative return है और max to max अगर देखा ज 54 रुपीज इसका share price हुआ करता था 54 का share गीर के 9-10 रुपए पे लगबग 2008 से लेके 2017 तक जो है ट्रेडिंग किया एक ही range पे ठीके बहुत साल लगाया है company इसी range पे उसके बाद company का लोगों को लगा कि नहीं यहाँ से company जो है उपर जाएगा ठीके एक upside का short covering देखा या तो पिर long time के लिए उपर जाएगा बट ऐसा नहीं हुआ है इस range पे 7-8 साल business करने के बाद company उस range को भी तोड़के नीचे आया ठीके उसके बाद फिर आप देख सकते हो यहाँ पे नीचे 2018 तक नीचे आया मतलब यहाँ पे देख सकते हो 11-12 रुपे का share यहाँ पे फिर 5 रुप ट्रेडिंग कर रहा था फिलाल company जो है 4 रुपे पे ट्रेडिंग करता है ट्रेडिंग कर रहा है और यहाँ पे देख सकते हो जो चार्ट पड़न बनाया है आपका 2017-2018 में उस same chart पड़न आपको one year का chart पड़न पे भी दिख जाएगा यह same chart पड़न बनाया है अभी तो company के साथ जा सकते हैं यह हमारा point of view है इस वक्त जो company का chart पड़न है यह confusion chart पड़न है नीचे भी जा सकता है ऊपर भी जा सकता है ठीक है तो ऐसे situation पे कभी भी जब आप नए investor है आपको जादा कुछ जानकारी नहीं है तो ऐसे situation पे कभी भी long term के लिए निवेश नहीं करना चा है बड़ी यहां पर अगर support लेता है support लेके company उपर जाता है तो तो ही आप यहां पर तुरं बाए कर सकते हो नहीं तो इस company को लेके इस वक्त हम वेरिश हैं इस वक्त इस company में जो है हमें negative नजर ज्यादा आ रहा है और positive कम तो यह हमारा point of view है इस company को लेके आपका क्या point of view है कमेंट बॉक्स में जरूर बताना वीडियो अगर अच्छा लगा थे एक लाइक करना अपने दोस्तों को शेर करना दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में एक और एसे ही जानकारी के साथ अमारी वीडियो को आनते तक देखने के लिए अपका बहुत बहुत धन्यवाद